ऑलराइट गाइज, आज हम लोग यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक C++ के अंदर, जिसका नाम है इनहेरिटेंस। और जो इनहेरिटेंस है गाइज, वो एक ऐसा टॉपिक है जो कि लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं। तो अगर आप लोग भी इनहेरिटेंस को बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत होती है सीखने में, तो मैं आज आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि हम लोग इसको बहुत ही सिंपल वे में समझेंगे। और इनहेरिटेंस क्या होता है, इससे स्टार्ट करते हुए हम बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स बनाएंगे। अब यहाँ पर इससे पहले कि मैं आप लोगों को ओवरव्यू दूँ इनहेरिटेंस का और स्टार्ट करूँ कि इनहेरिटेंस क्या होता है, मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये जो टॉपिक है C++ में थोड़ा सा चैलेंजिंग है कंपेयर टू अदर टॉपिक्स जो कि C++ में होते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यार हैरी भाई पहले ही बोल दिया कि चैलेंजिंग है, ऐसे तो यार आपने हमारा कॉन्फिडेंस डाउन कर दिया। नहीं, मैंने कॉन्फिडेंस डाउन नहीं किया आपका, आप मुझ पर भरोसा करो, मैं आपको सिखाऊंगा इनहेरिटेंस। लेकिन यहाँ पर ये बात मैंने इसलिए बोली है ताकि आप लोग जो मैं अब आगे बताने वाला हूँ उसको बहुत गौर से सुनो, इसलिए मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना। आगे वाले जो प्रोग्राम्स हम बनाएंगे, शायद ये वीडियो ईजिली निकल जाए। अगर आपको इनहेरिटेंस पहले से पता है तो ये वीडियो बहुत ईजिली निकल जाएगा, लेकिन अगर आपको नहीं पता है तब ये जो बात है मेरी ध्यान से सुनना। टाइप्स ऑफ इनहेरिटेंस किस तरह से हम लोग जो अलग अलग तरह की इनहेरिटेंस के टाइप्स हैं, जिस हिसाब से उसको ले किया गया वो देखना ध्यान से। तो चलो ओवरव्यू के साथ स्टार्ट करते हैं इनहेरिटेंस के। तो मैं जो अगला टॉपिक है ओवरव्यू इनहेरिटेंस का कि क्या चीज़ है ये, इसको मैं ज़रा थोड़ा सा एम्फेसाइज करता हूँ। हमने Object Oriented Programming देखी और ये इनहेरिटेंस जो है वो Object Oriented Programming का ही हिस्सा है। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूँ एक बात कि इनहेरिटेंस Object Oriented Programming का एक हिस्सा है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो जो इनहेरिटेंस है, इनहेरिटेंस वो आता है आपका ऊप्स के अंदर, ठीक है। तो Object Oriented Programming के अंदर तो ऊप्स का पार्ट है इनहेरिटेंस। कोई ये एक ऐसा टॉपिक नहीं है जैसे फंक्शन एक टॉपिक है, वेरिएबल्स एक टॉपिक है, ये Object Oriented Programming specific topic है, ठीक है। अब ये क्यों हम लोग यूज़ करते हैं, जो रीयूजेबिलिटी होती है ना किसी भी प्रोग्राम में, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर हम लोग रीयूजेबिलिटी की बात करें, जैसे कि मान लो मैं एक क्लास बनाता हूँ, ठीक है। तो मान लो मैंने यहाँ पर एक क्लास बनाई, आ, ये नहीं, मैं यहाँ पर एक क्लास बनाता हूँ और मान लो मैं क्लास का नाम रखना चाहता हूँ एम्प्लॉई, ठीक है, और ये एम्प्लॉई को रिप्रेजेंट करता है। तो मैंने एक एम्प्लॉई क्लास बनाई। एम्प्लॉई क्लास बनाने के बाद एम्प्लॉई के अंदर उसका नाम होगा, उसी के साथ साथ उसकी एज होगी, हो सकता है मैं उसने कब ज्वाइन किया था, जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग है वो लॉग करूं, और कुछ स्पेसिफिक फंक्शंस जो हैं वो मैं बना दूंगा। अब मान लो मुझे ज़रूरत पड़ गई एक क्लास की जो कि प्रोग्रामर है, ठीक है। अब मैं प्रोग्रामर क्लास को जब बनाऊंगा तो उसमें सारे फीचर्स होंगे एक एम्प्लॉई के, क्योंकि क्या है प्रोग्रामर, एक एम्प्लॉई तो है, अगर कहीं काम कर रहा है किसी कंपनी में तो प्रोग्रामर क्या है, एक एम्प्लॉई ही तो है। तो मैं चाहूँगा कि जो एम्प्लॉई के अंदर सारे के सारे वेरिएबल्स वगैरह बने, जो सारे फीचर्स हमारे एम्प्लॉई के अंदर बने, वो मैं प्रोग्रामर के अंदर भी जो है वो ले लूँ। तो प्रोग्रामर के अंदर मैं चाहूँगा कि सारे के सारे जो उसके मेंबर फंक्शंस हैं और जो सारे के सारे वेरिएबल्स हैं वो ऑटोमेटिकली इसमें आ जाएं। तो ये जो करने का तरीका है वो इनहेरिटेंस से हो सकता है। अगर मैं एक नई क्लास बनाऊँ और ये सारी चीज़ें रिपीट करूँ तो रिपीटिशन जो है वो हमेशा गलत है। रिपीटिशन ड्राई प्रिंसिपल को, डी आर वाई प्रिंसिपल आप लोगों को बताता हूँ, उस, उसका जो है उल्लंघन करता है, ठीक है। तो ड्राई क्या है? Do not repeat yourself, और ये प्रोग्रामिंग में एक जनरल प्रिंसिपल है, do not repeat yourself. अपने आप को रिपीट मत करो, कम से कम रिपीट करो अपने आप को। अगर आप रिपीट करोगे तो जहाँ जहाँ आपने रिपीट किया है वहाँ वहाँ चेंजेस करने पड़ेंगे अगर आपको चेंज करना पड़ गया। अब मान लो कि आप ये जो नेम है आप चाहते हो कि आप कोई चेंज करना चाहते हो, मान लो किसी फंक्शन में चेंज करना चाहते हो, और आपने जो है एम्प्लॉई से 10 क्लासेस जो है डिराइव कर रखी हैं इस तरह की। जैसे एम्प्लॉई अगर एक प्रोग्रामर एक एम्प्लॉई है तो मैनेजर भी एक एम्प्लॉई है, ठीक है। एक यहाँ पर मैनेजर मैंने बना दिया एम्प्लॉई, और ये भी डेफिनेटली अगर हम सिंटेक्स वाइज लिखें तो यहाँ पर क्लास लिखेंगे। अभी मैं सिर्फ नाम लिख रहा हूँ इनके, मैनेजर है, प्रोग्रामर है, और फिर उसके बाद क्लर्क है, ठीक है। और भी अलग-अलग तरह के एम्प्लॉयज़ होते हैं एक कंपनी में, तो वो सारे के सारे जो एम्प्लॉयज़ हैं, मान लो मैंने एम्प्लॉय क्लास से इनहेरिट कर ली है, यानी कि सारे के सारे नाम, एज, डेट ऑफ बर्थ, ये सारे के सारे जो एट्रीब्यूट्स हैं वो सारे मैंने इसमें ऑटोमेटिकली मैं ले आया। अब एक बार मैं इनमें ले आया सारे के सारे जो मेंबर फंक्शंस हैं और जो वेरिएबल्स हैं, मैं इनमें और भी ऐड कर सकता हूँ, प्लस एडिशनल मैं यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ, एडिशनल वेरिएबल्स भी ऐड कर सकता हूँ, एडिशनल वैर्स लिख देता हूँ एंड मेंबर फंक्शंस, ठीक है। एडिशनल वेरिएबल्स और मेंबर फंक्शंस मैं यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ और उस क्लास को और एक्सटेंड कर सकता हूँ। तो रीयूजेबिलिटी जो होती है, जो पॉइंट्स मैंने लिखे हुए हैं इन पे आ जाते हैं। Reusability is a very important feature of OOPS. Object oriented programming का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है रीयूजेबिलिटी, और ये एक तरीका है जिससे हम रीयूजेबिलिटी कर सकते हैं Object Oriented Programming में। अगर हम एक क्लास को रीयूज़ करें और उसमें एडिशनल फीचर्स ऐड करें तो कभी चेंज करना पड़ गया पीछे आकर तो हमें सिर्फ एक जगह चेंज करना पड़ेगा, और वो बाकी अगर मान लो यहाँ पर मैंने 11 क्लासेस जो है इनहेरिट करी हैं उन सब में चेंज जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अगर मैंने इन सबको बार बार लिखा होता नेम एज डी ओ जे को, तो सब जगह मुझे चेंज करना पड़ता। तो आप लोग देखो यहाँ पर कितना आ, हमको ईज़ मिल रहा है, हमें कुछ चेंज करना है तो सिर्फ एक जगह पर हमें चेंज करना पड़ता है। तो ये जो है इसलिए हम बोलते हैं कि रीयूजेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है और एक क्लास को रीयूज़ करने को इसलिए एम्फसाइज किया जाता है। Reusing classes saves time and money. Time क्यों सेव करता है भाई? आपको बार बार लिखना नहीं पड़ा इसलिए आपका टाइम सेव करता है। और मनी क्यों सेव करता है? देखो जब आपने क्लास बनाई, आप उसको टेस्ट करोगे, आप ये देखोगे वो प्रोडक्शन में कैसे चलती है। मान लो एक ये तो एक एम्प्लॉय क्लास है, सिंपल सी क्लास है, बहुत कॉम्प्लेक्स क्लासेस भी होती हैं। अगर उस तरह की क्लासेस को हमें मालूम है कि वो चल रही हैं प्रोडक्शन में तीन साल से और आज तक उन्होंने कोई दिक्कत नहीं दी है, तो गारंटी है कि फ्यूचर में भी वो कोई दिक्कत नहीं देंगी। एक तरह से एक रफ गारंटी है कि वो दिक्कत नहीं देंगी कंपेयर टू अगर हम कोई नई क्लास लिखें तो। तो हमारी मनी भी बच जाती है, हम उसको बिना टेस्ट कराए बिना डीबग कराए आगे बढ़ सकते हैं क्योंकि हमने ऑलरेडी वो काम कर लिया है। इसीलिए टाइम और मनी दोनों बचते हैं। अब यहाँ पर reusing already tested and debug class will save a lot of effort in developing and debugging the same thing again. वही जो चीज़ मैंने बताई वो है ये कि भाई अगर एक चीज़ को आपने टेस्ट कर लिया है, एक चीज़ बहुत अच्छी तरह काम करती है, उसको इस्तेमाल करना या किसी नई चीज़ को लेकर आना, इन दोनों में से आप प्रेफर करोगे पुरानी चीज़ को यूज़ करना जो कि ऑलरेडी टेस्ट कर दी गई है। ठीक है, अब यहाँ पर हम बात करेंगे Inheritance क्या होती है C प्लस प्लस में, और C प्लस प्लस में देखेंगे किस तरह से Inheritance हम लोग जो है यूज़ करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने वर्ड की स्पेलिंग गलत लिख दी है, तो नो कमेंट्स, नहीं तो मैं कभी भी कोई स्पेलिंग मिस्टेक कर देता हूँ ना तो मेरे पास कमेंट्स आने लगते हैं कि यार इसकी स्पेलिंग ये नहीं ये होती है। एनीवेज, तो concept of reusability in C plus plus is supported using inheritance. तो जो रीयूजेबिलिटी का कॉन्सेप्ट है C प्लस प्लस में, एक तरीका रीयूजेबिलिटी को लाने का C प्लस प्लस लैंग्वेज में Inheritance है। और अगर Object Oriented Programming की बात करें तो Object Oriented Programming में रीयूजेबिलिटी बहुत ही आराम से, बहुत ही कन्वीनियंटली C प्लस प्लस के सिंटेक्स से यूज़ की जा सकती है, रीयूजेबिलिटी को लाया जा सकता है C प्लस प्लस लैंग्वेज के अंदर। हम लोग एक क्लास की प्रॉपर्टीज़ को यूज़ कर सकते हैं उनको इनहेरिट करके। अब मान लो मुझे एम्प्लॉई से प्रोग्रामर बनाना है तो मैं प्रोग्रामर क्लास बनाऊंगा जो कि एम्प्लॉई को इनहेरिट करती है। और अगर मैं ऐसा करूँगा तो होगा क्या कि जो प्रोग्रामर है उसके अंदर सारी की सारी चीज़ें जो कि एम्प्लॉई की हैं वो आ जाएंगी। और ऐसा करने से मुझे क्या फ़ायदा होगा, मुझे वो काम दोबारा नहीं करना पड़ेगा जो कि मैंने एम्प्लॉई के लिए किया था। जैसे कि मैंने हो सकता है एम्प्लॉई के लिए कुछ मेंबर फंक्शंस लिखे हों, हो सकता है मैंने कुछ प्रॉपर्टीज़ लिखी हों एम्प्लॉई के लिए, फिर उनको मैंने टेस्ट वगैरह भी किया होगा, तो वो सारी चीज़ें मुझे जो है रिपीट नहीं करनी पड़ेंगी। ठीक है, अब थोड़ी सी टर्मिनोलॉजी के बारे में बात कर लेते हैं। जो एग्जिस्टिंग क्लास होती है वो होती है बेस क्लास। ठीक है, जैसे कि हमारे केस में एम्प्लॉई थी, आपने एम्प्लॉई से बनाया प्रोग्रामर। ठीक है, एम्प्लॉई से आपने क्या बनाया, आपने बनाया प्रोग्रामर। तो एम्प्लॉई से प्रोग्रामर जब आप बनाओगे तो यहाँ पर मैंने वाई अजीब से बना दिया, कोई बात नहीं। एम्प्लॉई से प्रोग्रामर बनाओगे तो ये एम्प्लॉई होगी आपकी बेस क्लास, तो ये है हमारी बेस क्लास। और जो प्रोग्रामर है वो क्या है, वो है हमारी डिराइव्ड क्लास। ठीक है, तो बेस क्लास और डिराइव्ड क्लास क्या होते हैं अब आपको पता चल गया है। अब क्या एक से ज़्यादा बेस क्लास हो सकती हैं, क्या एक से ज़्यादा डिराइव्ड क्लास हो सकती हैं, इस बारे में बात कर लेते हैं। मान लो मुझे प्रोग्रामर बनाना है, मैंने एक ऑलरेडी एम्प्लॉई क्लास बना रखी है। ठीक है, तो यहाँ पर एम्प्लॉई से बना प्रोग्रामर, ठीक है। तो प्रोग्रामर एक एम्प्लॉई भी है और हो सकता है प्रोग्रामर जो है एक लैब असिस्टेंट भी हो, ठीक है। हो सकता है वो लैब असिस्टेंट भी हो बाय डिफ़ॉल्ट किसी कंपनी में। अगर कोई भी लैब वगैरह होती है, कोई भी सर्वर लैब में कोई इवेंट होता है तो उसको जाना पड़ता है। I am just making it up, मैं सिर्फ बना रहा हूँ इसको समझाने के लिए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो असिस्टेंट क्लास है, जो असिस्टेंट काम करते हैं उसको भी ले लेंगे यहाँ पर, इन दोनों से हम इनहेरिट कर लेंगे प्रोग्रामर को। तो प्रोग्रामर के अंदर इसके भी फीचर्स आ जाएंगे, इसके भी फीचर्स आ जाएंगे। अब इस चीज़ को कोड में कैसे करना है ये हम लोग देखेंगे आगे, तो आप ये मत समझना कि मैंने कुछ बताया नहीं और मैं जो है बहुत ज़्यादा तेज़ी के भगा रहा हूँ इन सब चीज़ों को। एम्प्लॉई बेस क्लास है, जो प्रोग्रामर है वो डिराइव्ड क्लास है, और एम्प्लॉई के साथ साथ असिस्टेंट भी मेरी बेस क्लास है। अगर मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ उसको तो मैं इसको भी बेस क्लास मार्क कर देता हूँ, ठीक है। तो दो बेस क्लासेस हैं, एक डिराइव्ड क्लास है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग जो है कर सकते हैं इनहेरिटेंस। अब जैसे कि बात की थी टाइम एंड मनी बचती है, लेकिन इसी के साथ साथ जैसे कि हमने यहाँ पर देखा, एक टाइप देखी हमने इनहेरिटेंस की, उसको क्या कहते हैं ये मैं आगे बताऊंगा। लेकिन ये जो तरह की इनहेरिटेंस थी कि दो क्लासों से एक क्लास बन रही है, और इससे पहले जो हमने अभी देखी थी एक क्लास से एक क्लास बन रही है, वो थोड़ा सा डिफरेंट था। तो ये जो डिफरेंट तरह की इनहेरिटेंसेस हैं, ये टाइप्स ऑफ इनहेरिटेंस में फॉलो होती हैं। तो टाइप्स और कितने तरह की इनहेरिटेंस होती है, एक सवाल ये आता है कि और कौन-कौन से फॉर्म है इनहेरिटेंस के। ये दो फॉर्म तो आपने बताए, क्या इनके कोई नाम है? हाँ, इनके नाम है। तो चलो देखते हैं कौन-कौन सी फॉर्म्स हैं इनहेरिटेंस की। इस चीज़ में थोड़ी सी डिटेल में बात कर लेते हैं, क्योंकि जब आप आ, किसी ओपन सोर्स कम्युनिटी में काम करेंगे, कभी C प्लस प्लस कोड में आप कंट्रीब्यूट करेंगे, तो ये जैसे ये सारे के सारे जो टर्म्स हैं वो आपको बहुत ही आराम से लोग यूज़ करते हुए मिलेंगे। तो उस टाइम पर आप लोगों के लिए मुश्किल हो जाएगा देखना कि यार हाइब्रिड इनहेरिटेंस क्या है, हायरार्किकल इनहेरिटेंस क्या है, या फिर मल्टीपल इनहेरिटेंस क्या है, मल्टी लेवल क्या है। चलो देख लेते हैं इन सब चीज़ों को क्या है। तो प्राइमरीली चार फॉर्म्स ऑफ इनहेरिटेंस मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। मल्टीपल इनहेरिटेंस, ठीक है। मल्टीपल इनहेरिटेंस क्या है? Multiple inheritance, hierarchical, multi level और हाइब्रिड, ठीक है। ये चार हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो एक सिंगल इनहेरिटेंस भी है, single inheritance is very obvious, तो मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया है, बट ऐड कर लेते हैं यहाँ पर, वरना लोग क्वेश्चन पूछते हैं यहाँ पर मैंने ऐड क्यों क्यों नहीं किया, मैंने बस नहीं किया ऐड। एक यहाँ पर मैं सिंगल इनहेरिटेंस भी यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो सिंगल इनहेरिटेंस क्या है? एक डिराइव्ड क्लास, एक बेस क्लास, एक बेस क्लास से एक डिराइव्ड क्लास जो है इनहेरिट हो गई, इसे कहते हैं सिंगल इनहेरिटेंस। फॉर एग्जाम्पल हमने देखा था कि एक एम्प्लॉई था, एक एम्प्लॉई था और एक प्रोग्रामर था। अब हमने क्या किया था, हमने कहा था कि जो एम्प्लॉई है और जो प्रोग्रामर है, प्रोग्रामर एक तरह का एम्प्लॉई है। तो हमने कहा कि भाई एम्प्लॉई से ही प्रोग्रामर बना लो। कहा प्रोग्रामर में भी वापस से शुरू से फ्रॉम स्क्रैच स्टार्ट करेंगे। हम जो काम ऑलरेडी हो चुका है वहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे एम्प्लॉई क्लास से, जो जो मेथड्स और जो जो इसमें प्रॉपर्टीज़ ऑलरेडी ऐड हो चुकी हैं उनको हम एक्सटेंड करेंगे। एक्सटेंड का मतलब यही होता है, एक्सटेंड का मतलब होता है कि एक चीज़ को आगे लेकर जाना कि भाई इतना काम हो चुका है अब मैं काम करूँगा। होता है ना कि कंपनी में किसी ने मान लो एक एंड्रॉयड ऐप बनाई या फिर एक C प्लस प्रोग्राम ही क्यों ना बनाया हो, एक गेम बनाया हो, मान लो किसी ने डायनासोर गेम बनाया हो, एक डायनो गेम बनाया हो किसी ने, और मान लो जिसने बनाया है मान लो वो हो गया रिटायर, तो अंकल सैम थे मान लो, इन्होंने काफ़ी C प्लस प्लस कम्युनिटी में इनकी थोड़ी दाढ़ी बना देते हैं, इन्होंने मान लो काफ़ी C प्लस प्लस कम्युनिटी में कंट्रीब्यूट किया, अभी रिटायर हो गए। अब ये रिटायर जब हो गए तो किसको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी? एक हैरी नाम का मान लो बंदा है, तो वो क्या करेगा, सैम अंकल के काम को एक्सटेंड करेगा। तो सिमिलरली जिस तरह से यहाँ पर हम एक्सटेंड की बात करते हैं कि भाई ये जो है इंग्लिश में यूज़ होते हैं ये सारे टर्म्स, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जो प्रोग्रामिंग टर्मिनोलॉजी है वो कुछ ऐसी हवा नहीं है, ये मत समझना कि कहाँ से आ गई है। एम्प्लॉई से बना प्रोग्रामर, ठीक है, प्रोग्रामर ने एम्प्लॉय को एक्सटेंड किया, ठीक है, ये सब चीज़ें सुनने को मिल जाएंगी इसलिए बोल रहा हूँ। तो ये थी सिंगल इनहेरिटेंस, सबसे आसान तरह की इनहेरिटेंस, एक से दूसरा बन गया, ख़त्म। सिंगल इनहेरिटेंस, सिर्फ एक है ऊपर एक है नीचे। और ये जो एरो है इस, इसके बारे में एक बात बोलना चाहूँगा, बहुत इंपॉर्टेंट है सुनना ध्यान से, क्योंकि ना आप देखोगे कहीं और तो कंफ्यूज हो जाओगे। ए से बना बी, इसलिए मैंने नीचे एरो दिया है। और बहुत सारी बुक्स में, बहुत सारे ब्लॉग रेफरेंसेस में या फिर C प्लस प्लस का ही जो रेफरेंस है वहाँ पर आप लोगों को ये एरो इस डायरेक्शन में मिल जाएगा। लेकिन कभी-कभी कुछ लोग ना ए से बी बनी को ऐसे भी दिखा देते हैं, और उसका मतलब होता है is derived from, is derived from, और इसका मतलब क्या है, मैं कह रहा हूँ डिराइव्स, यानी कि ए से बना बी, और उल्टा दिखाओगे तो बी से बना बी बना ए से, यानी कि is derived from. तो जो एरो कभी भी कहीं भी मेंशन किया जाता है तो उसको बताना पड़ता है कि भाई ये एरो का क्या मतलब है। अब जनरली क्या होता है कि अगर इस तरह रखा है, ए ऊपर है बी नीचे है, तो मतलब यही होता है मोस्ट ऑफ द केसेस में कि बी बना ए से। लेकिन कहीं उल्टा एरो अगर आपको देखने को मिल गया तो बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। मोस्ट ऑफ द केसेस में तो क्या होता है, हमारी कॉमन सेंस ही बता देती है कौन किससे बना, लेकिन जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि उल्टे एरोज भी देखने को आपको मिल जाएंगे। वहाँ आपको उल्टे एरोज देखने को मिले तो ये मत सोचना कि ये उल्टा क्यों है या मैंने उल्टा बताया था ये उल्टा बता रहे हैं, किसी ने उल्टा नहीं बताया है, कन्वेंशन है, कन्वेंशन है, कोई भी यूज़ कर सकते हो। ओके, विद दैट सेड आगे बढ़ते हैं और देखते हैं मल्टीपल इनहेरिटेंस को। मल्टीपल इनहेरिटेंस क्या है? A derived class with more than one base class, ठीक है, more than one base class, ई पता नहीं क्यों लगा दिया मैंने इसको, ज़रा बहुत सारे टाइपो कर रहा हूँ आजकल मैं। तो एक से ज़्यादा बेस क्लास है, जैसे कि मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल दिया था, मल्टीपल इनहेरिटेंस का एग्जाम्पल दिया था। मैंने बोला था कि एक एम्प्लॉई है हमारे पास, मैंने एम्प्लॉई की बात की थी, मैंने कहा था एम्प्लॉई और मैंने कहा था असिस्टेंट। असिस्टेंट कौन होता है? जो कि जैसे सर्वर रूम में आप जाते हो कभी भी तो आपको प्लग वगैरह खोल के देता है, उसको सारी जानकारी होती है कौन सा जो सीपीयू है, कौन सा जो आपका सर्वर है, कौन सी हार्ड डिस्क का प्लग कहाँ पर है। तो कभी आपको टूर लेना पड़ गया सर्वर रूम का तो वो कराता है, लेकिन वो काम जो है प्रोग्रामर भी कर सकता है, क्योंकि प्रोग्रामर को भी कभी-कभी इन सब चीज़ों की जानकारी होती है। और इस कंपनी के लिए एज्यूम करते हैं कि सारे प्रोग्रामर्स को इतनी जानकारी है कि वो असिस्टेंट का रोल निभा सकें, ठीक है। तो हम कहेंगे कि जो जो असिस्टेंट कर सकता है और जो जो एम्प्लॉय कर सकता है वो वो प्रोग्रामर कर सकता है। तो हमने यहाँ पर क्या किया, हमने कहा कि ए और बी से सी बना, एम्प्लॉय और असिस्टेंट से प्रोग्रामर बना, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल हो गया मल्टीपल इनहेरिटेंस, यानी कि मल्टीपल उसके पेरेंट्स हैं और चाइल्ड एक है। और पिछले केस में क्या था, एक चाइल्ड था एक पापा था, ठीक है। यहाँ पर पापा दो हैं इसके और चाइल्ड एक है, ठीक है। तो आप समझ गए इस बारे में कि क्या मतलब है मेरा कहने का। तो derived class with more than one base class, multiple inheritance, ठीक है। अब इसी के साथ साथ एक हायरार्किकल इनहेरिटेंस भी आती है, तो चलते हैं देखते हैं उसको हायरार्किकल इनहेरिटेंस क्या होती है। Several derived classes from single base class, इसे कहते हैं हायरार्किकल इनहेरिटेंस। जैसे कि मैं आप लोगों को बताता हूँ, जैसे कि हमारी एम्प्लॉई है, ठीक है, एम्प्लॉई है, बहुत ही ईजी है ये, ये टॉपिक बहुत ईजी है, मैंने इस टॉपिक को मुश्किल नहीं कहा। कहीं आप लोग नीचे कमेंट लिखोगे यार आपने बोला था चैलेंजिंग है यार, ये तो बहुत ही सिंपल है। हाँ, ये, ये टर्मिनोलॉजी थोड़ी सिंपल है, आगे थोड़ा सा चैलेंजिंग होगा वो भी मैं सिंपल बनाने की जिम्मेदारी लूँगा, तो आप लोग टेंशन मत लो बिल्कुल भी। ये एम्प्लॉई है, एम्प्लॉई से मैंने बनाया प्रोग्रामर, और इसके बाद एम्प्लॉई से मैंने प्रोग्रामर बनाया और एम्प्लॉई से ही मैं क्या बना सकता हूँ, मैनेजर। ये हो गया आपका हायरार्किकल इनहेरिटेंस। और हमने पिछले वीडियो में क्या देखा था, पिछली स्लाइड में मल्टीपल इनहेरिटेंस देखा था। तो मल्टीपल इनहेरिटेंस ये था, हायरार्किकल इनहेरिटेंस ये है। तो जो पिछली स्लाइड में हम लोगों ने देखा था वो था मल्टीपल इनहेरिटेंस। यहाँ पर क्या था, एम्प्लॉई और असिस्टेंट से प्रोग्रामर बन रहा था, यानी कि था क्या, दो पापा थे एक बच्चा था। यहाँ पर एक ही पापा के दो बच्चे हैं, ठीक है, सी का ए और बी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जिस तरह एम्प्लॉई और असिस्टेंट से प्रोग्रामर बनाया, उसी तरह यहाँ पर हमने एम्प्लॉई से प्रोग्रामर और, मेरी बात ध्यान से सुनना, टेस्ट लूँगा बता रहा हूँ, हाँ फिर मत कहना, मैं भी एंड में वीडियो को टेस्ट लेता हूँ, देखो सबका। एम्प्लॉई से प्रोग्रामर और मैनेजर बना, ये सब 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 लिख लो, ये मैं टेस्ट ले लूँगा एंड में बता रहा हूँ, फिर किसी को नहीं आया तो समझ लेना। फिर हायरार्किकल इनहेरिटेंस में क्या होगा, एम्प्लॉई से प्रोग्रामर और मैनेजर बनेगा। बिल्कुल भी हल्के में मतलब उसको लिख लो आप लोग, नोट्स ले लो प्लीज़, हम लोग कोडिंग करेंगे तो आप लोगों को प्रॉब्लम होगी, मजाक की बात नहीं है, ठीक है। तो जो जो बता रहा हूँ टाइप्स इनहेरिटेंस की, सब लोग एक पेपर कॉपी लेके लिख लो, बहुत काम आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर एम्प्लॉय से प्रोग्रामर और मैनेजर बना हायरार्किकल इनहेरिटेंस में। मल्टीपल इनहेरिटेंस में क्या हुआ, एम्प्लॉय और असिस्टेंट से प्रोग्रामर बना, और यहाँ पर एम्प्लॉय से ही प्रोग्रामर और मैनेजर बना, ठीक है। तो ये हायरार्की है, ठीक है। तो ये हायरार्किकल इनहेरिटेंस इसको बोलते हैं। अब आप लोग सोच रहे होगे कि ये मतलब सेम, सेम चीज़ तो नहीं है कहीं, तो यहाँ पर देखो a derived class with more than one base classes, यहाँ पर देखो आप लोग जहाँ मैंने लिखा है, और ये क्या है, several derived classes from single base class, यानी कि पापा एक और यहाँ पर पापा ज़्यादा है, तो इन दोनों में लोग कंफ्यूज होते हैं। मैं अपने पढ़ाने के एक्सपीरियंस से आप लोग को बता रहा हूँ कि मल्टीपल और हायरार्किकल में लोग कंफ्यूज होते ही होते हैं। देख लो ध्यान से इसलिए एक बार कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है, काफ़ी डिफरेंस है इन दोनों में। लोग कहते हैं सेम तो नहीं है कहीं, सेम कहीं से नहीं है अगर आप लोग देख रहे हो ध्यान से, होशो हवास में चश्मा लगा के, ठीक है। तो यहाँ पर hierarchical inheritance in C plus plus हमने देख लिया कि एक एम्प्लॉय से प्रोग्रामर और मैनेजर है, एकदम सिंपल है, एकदम समझ में आता है कि प्रोग्रामर ने भी एम्प्लॉय के सारे एट्रीब्यूट्स को इनहेरिट कर लिया, मैनेजर ने भी एम्प्लॉय के सारे एट्रीब्यूट्स को इनहेरिट कर लिया, ठीक है। अब multi level inheritance, multi level inheritance क्या है ये आप लोग सोच रहे होगे। आप लोग सोच रहे होगे कि यार मल्टी लेवल इनहेरिटेंस क्या है। मल्टी लेवल इनहेरिटेंस आप लोगों को समझाने के लिए मैं एक दूसरा एग्जाम्पल लूँगा, ठीक है। अब दूसरा एग्जाम्पल मैं कौन सा लूँगा, एनिमल का लूँगा, ठीक है। एनिमल मान लो ए क्लास है आपका एनिमल और बी क्लास है आपका मैमल। अब मैमल सबको पता है क्या है, किसी को नहीं पता है अगर तो कमेंट मत करना, गूगल सर्च करना जाके, ठीक है। मैमल किसी को नहीं पता है तो, और नीचे कमेंट में अगर किसी को पता है तो बता देना औरों के लिए कि मैं लिख देना नीचे कि मैं औरों के लिए लिख रहा हूँ क्या होता है मैमल, और इंटरनेट से कोई डेफिनेशन बड़ी सी कॉपी पेस्ट कर देना ताकि पढ़ने वाले को समझ में भी ना आए। एनिमल हमारी बेस क्लास है मैमल के लिए, ठीक है। तो एनिमल से बना मैमल, और मैमल से क्या बनेगा, मैमल से बनेगा ह्यूमन, ठीक है। या फिर बैट भी बन सकता है, चमगादड़ जो होती है वो भी मैमल होती है, ठीक है। या फिर काऊ भी मैमल होती है, तो काऊ बना देते हैं यार, कुछ भी बना दो, ठीक है। तो एनिमल से बना मैमल, मैमल से बना काऊ। तो ये जो एनिमल क्लास होगी इसमें सारी प्रॉपर्टीज और फंक्शंस होंगे एक जानवर के। जैसे कि एक एनिमल क्या क्या कर सकता है, एक बहुत ही बेसिक अगर हम बात करें, सांस ले सकता है एक एनिमल, और, और भी बहुत सारी चीज़ें, वो ज़िंदा होता है तो उसको एनर्जी चाहिए होती है। इस तरह से सारे के सारे एट्रीब्यूट हो सकता है इसमें डिफाइन हो। एनिमल वॉक कर सकता है, लोकोमोशन कर सकता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर इसमें डिफाइंड हो। फिर मैमल कुछ ऐसी चीज़ें कर सकता है जो एनिमल भी कर सकता है और उसी के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा भी कर सकता है, तो इसमें कुछ ऐड होंगी। मैमल क्या है, mammal is equal to animal plus addition. Mammal is equal to animal plus more.
मोर का मतलब हम इसमें और चीज़ें अभी ऐड कर रहे हैं। अगर पिछले एग्जाम्पल को भी देखें तो प्रोग्रामर में क्या है, प्रोग्रामर क्या है, programmer is equal to programmer एक एम्प्लॉय है और प्लस मोर। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि एम्प्लॉय जितनी क्लास है वो तो पूरी ले ली मैंने और उसमें कुछ मैं ऐड भी करूँगा, ठीक है। तो एम्प्लॉय प्लस मोर, तो इसको हम एक्सटेंड करके इसको और बेहतर बना सकते हैं ताकि प्रोग्रामर के लिए सूट हो, ठीक है। Similarly mammal is equal to animal plus more और cow is equal to mammal plus more. तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, oops, cow is equal to mammal plus more. मेरी हैंड राइटिंग रियलिटी में बहुत अच्छी है इससे ज़्यादा, तो मुझे ज़रूर बताना कमेंट में मेरी हैंड राइटिंग कैसी है, ठीक है। तो cow is equal to mammal plus more. और ऐसा मैंने क्यों बोला, क्योंकि जो सी क्लास है वो बी से डिराइव हो रही है, तो ये मल्टी लेवल इनहेरिटेंस है कि भाई एनिमल से आपने बना दी मैमल, मैमल से आपने बना दी काउ, फिर काउ से भी हो सकता है आप कोई क्लास को डिराइव कर लो, तो इस तरह से लेवल जब बहुत सारी हो जाती हैं ऊपर तो उसे कहते हैं मल्टी लेवल इनहेरिटेंस। और इसके बाद जो मैं बताने वाला हूँ ये तो समझ में आ गया होगा आपको मल्टी लेवल इनहेरिटेंस क्या होती है। अब जो उसके बाद मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उसका नाम है हाइब्रिड इनहेरिटेंस। और हाइब्रिड इनहेरिटेंस क्या है, अगर मैं आप लोगों को ये दिखाऊं, फिगर दिखाऊं सिर्फ, तो आप समझ जाओगे क्या है हाइब्रिड इनहेरिटेंस। ये जो फिनोमिना है इसको कहते हैं हाइब्रिड इनहेरिटेंस। अब ये किन दो इनहेरिटेंस का मिक्सचर है ये देख लेते हैं। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये मल्टीपल इनहेरिटेंस तो होती हुई दिख रही है, इसमें ए से बी बना, बी से डी बन गया। मल्टीपल इनहेरिटेंस दिख रही है नहीं दिख रही है होती हुई? बिल्कुल दिख रही है मल्टीपल इनहेरिटेंस। और उसी के साथ साथ क्या क्या होता हुआ दिख रहा है इसमें, मल्टी लेवल इनहेरिटेंस भी होती हुई दिख रही है। तो अगर मैं आप लोगों को मल्टी लेवल इनहेरिटेंस दिखाऊं तो वो ये थी, मल्टी लेवल इनहेरिटेंस ए से बी से डी बन गया, और मल्टीपल इनहेरिटेंस भी हमें होती हुई दिख रही है इस तरह की, ठीक है। तो इस तरह की इनहेरिटेंस को कहते हैं hybrid inheritance. Is a combination of multiple inheritance and multi level inheritance. A class is derived from two classes as in multiple inheritance और one of the parent classes is not a base class. यहाँ पर आप देख लो ये condition, one of the classes is not base class. तो यहाँ पर आपने देखा ए था, ए से बी बना, बी से डी बना, ए था, ए से सी बना, सी से डी बना, और डी किससे बना, बी और सी से बना, ठीक है। तो हमने यहाँ पर देखा कि मल्टीपल इनहेरिटेंस और मल्टी लेवल इनहेरिटेंस जब मिलकर इस तरह की एक कॉम्प्लेक्स इनहेरिटेंस बनाती हैं, इस तरह की कॉम्प्लेक्स डेरिवेशन होता है क्लासेस का, डी का यहाँ पर जन्म हुआ देखो, तो इसे कहते हैं हाइब्रिड इनहेरिटेंस, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। एग्जाम्पल अगर बात की जाए तो आप कह लो एनिमल, ठीक है, एनिमल में मैमल और बर्ड, ठीक है, और मैमल और बर्ड से बैट बन गया, ठीक है। तो बहुत ही मतलब एक वैसा एग्जाम्पल दिया मैंने, जो आ गया दिमाग में वो लिख दिया मैंने, कुछ ऐसा समझ लो। तो बस आप लोग समझ जाओ यहाँ पर हो, हो क्या रहा है, ठीक है। और हाइब्रिड इनहेरिटेंस समझ में आई होप आ गई होगी आप लोगों को। एक बार और देख लेते हैं, मल्टी लेवल इनहेरिटेंस ये थी, एक ट्री बन गया था, ए से बी, बी से सी बना था। फिर अगर बात करें हायरार्किकल इनहेरिटेंस की तो ये था एम्प्लॉय से प्रोग्रामर और मैनेजर बना। बात करें मल्टीपल इनहेरिटेंस की तो एम्प्लॉय और असिस्टेंट से प्रोग्रामर बन गया, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ था, एम्प्लॉय से प्रोग्रामर और मैनेजर दोनों बने थे, तो इन दोनों में डिफरेंस हमने थोड़ा गहराई के साथ देखा था। सिंगल इनहेरिटेंस एकदम सिंपलेस्ट टाइप ऑफ इनहेरिटेंस, और हमने इनहेरिटेंस इन जनरल देखा कि भाई किसी एक चीज़ को जो कि पहले से लिखी लिखाई हमारी किताब है उसको एक्सटेंड करके थोड़ा चेंज करके हम यूज़ करना चाहते हैं और उसका नाम चेंज कर रहे हैं। जैसे मान लो कि किसी ने कुछ, कोई किताब लिखी है, ठीक है, मान लो किसी ने कोई स्टोरी लिखी है, आप उस स्टोरी को लेके थोड़ा बहुत इधर उधर कर दें, रोहन का नाम सोहन कर दें और, और भी आप दो तीन चेंजेस और कर दें। रोहन अगर उस स्टोरी में नदी में जा रहा है तो आपने रोहन को भेज दिया, सोहन को वीडियो गेम खेलने भेज दिया। तो उस तरह के चेंजेस अगर आप करके एक नई चीज़ बना रहे हैं तो आपकी जो बेस है वो एक क्लास है, आपने जो अपनी क्लास बनाई उसमें थोड़ा सा चेंजेस कर दिया, वरना वो क्लास उस, वो कॉपी तो करी है आपने, ठीक है। तो कुछ ऐसा समझ लो कि बी ने ए को कॉपी किया है और थोड़े बहुत चेंजेस कर दिए हैं, ठीक है। तो ये है इनहेरिटेंस। आने वाले वीडियोस में हम लोग कोड करेंगे इनहेरिटेंस को, हम लोग देखेंगे कि C प्लस प्लस में इनहेरिटेंस किस तरह से की जाती है, किस तरह से हम real world C plus plus programs लिख सकते हैं जो कि इनहेरिटेंस इन्वॉल्व होती है जिसमें, ठीक है। तो आई होप कि ये सारी की सारी टाइप्स ऑफ इनहेरिटेंस आपको समझ में आ गई होंगी। अगर कोई भी दिक्कत है आप लोगों को तो मैं कहूँगा नोट्स ज़रूर बना लें। प्रोग्राम लिखने में अगर दिक्कत होगी आप लोगों को, याद नहीं रहेंगी चीज़ें, अगर आपको ऐसा हो रहा है तो मैं बता दूं आप लोगों को कि अगर आप लोगों को प्रॉब्लम हो रही है तो रटने की ज़रूरत नहीं है। इनिशियली आपको बिल्कुल भी कोई चीज़ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। नोट्स बना लो आप, वरना आप लोग स्क्रीनशॉट्स ले लो वीडियो में ही से ही और उसकी एक पीडीएफ बना लो, तो कुछ भी आप लोग कर सकते हो। आजकल तो बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे आपके पास ऐप्स हैं, कैमरा फ़ोटो खींचो सीधे पीडीएफ बनती है, तो वो सारी चीज़ें आजकल मौजूद हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आप लोगों को। आई होप कि ये वीडियो पसंद आया होगा आप लोगों को। अब अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है और आप लोग C प्लस प्लस और आगे देखना चाहते हैं डिटेल में, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो। मैं बहुत ही ऑनेस्टली आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे तो प्लेटफॉर्म को पता चलेगा ये वीडियो अच्छी है और वो इस वीडियो को और पुश करेगा, और जब इस वीडियो को और पुश करेगा तो मुझे और मोटिवेशन मिलेगा, ये वीडियो ज़्यादा आगे जाएगी तो और वीडियोस बनाने का, ठीक है। तो मैं कोशिश यही रहती है मेरी कि जो भी चीज़ मैं बना रहा हूँ उससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स का फ़ायदा हो, तो इसीलिए आप लोग जो है इसको लाइक ज़रूर कर देना अगर आप लोग चाहते हैं C प्लस प्लस के और वीडियोज़ आगे आएँ। उसी के साथ साथ आप अपने लिए C प्लस प्लस की जो प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, जिसका लिंक मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में आपको, वो ज़रूर से ले लेना, क्योंकि वो एंट्री पॉइंट होगा आपको, उसको बुकमार्क कर लेना और वहाँ से आप लोग स्टार्ट करें, वो आपका स्टार्टिंग पॉइंट होना चाहिए। और उसके बाद आप लोग जो है स्टेप बाय स्टेप शुरू से सीक्वेंस से नंबर डाल के मैंने बनाए वीडियोस जिस तरह से, उसी तरह आप लोग भी जो है उसी सीक्वेंस में उन वीडियोस को देखें। आप लोग ऐसा करेंगे तो आप लोगों को जो है सबसे ज़्यादा मैक्सिमम बेनिफिट होगा इंस्टेड ऑफ रैंडमली अगर आप बीच बीच में से उठा के वीडियो देखेंगे तो। बीच बीच में से उठा के वीडियोस ना देखें, आप लोग स्टेप बाय स्टेप वीडियोस देखें। प्लेलिस्ट को लेकर मैं नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में लिंक प्लेलिस्ट का। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.